Bihar को बहुत बड़ी सौगात मिली है। अब बिजली की समस्या भी हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी। साथ ही अब बिहार को बाहर से महंगी दरों पर बिजली खरीदने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। साथ ही उपभोक्ता को भी अभी के मुकाबले सस्ती दरों पर बिजली मिलेगी। अब दूर दराज के गांव में ही नहीं बल्कि दूसरे राज्य को भी बिजली सप्लाई करेगा बिहार, क्योंकि बिजली के मामले में आत्मनिर्भर बन चुका है बिहार। देश की सबसे बड़ी ऊर्जा उत्पादक कंपनी एनटीपीसी लिमिटेड को पूर्ण स्वामित्व वाली बिजली परियोजना नबीनगर पावर जनरेटिंग कंपनी का निर्माण कार्य पूरा हो गया है। इससे 1980 मेगावाट बिजली का न केवल उत्पादन होगा बल्कि इसमें बिहार को सोलह मेगावाट सस्ती बिजली मिलने से प्रतिवर्ष डेढ़ सौ करोड़ रुपए से अधिक की बचत होगी। कंपनी के मुख्य कार्यकारी अधिकारी विजय सिंह ने बताया कि परियोजना की तीसरी इकाई के सिंक्रोनाइजेशन के बाद कल रात से ही तीसरी यूनिट का ट्रायल शुरू हो गया है और इसे 22 जनवरी से बहत्तर घंटे तक फुल लोड पर चलाया जाएगा। इसके बाद इस इकाई से भी बिजली का व्यावसायिक उत्पादन होने लगेगा और इसके साथ ही यह परियोजना राष्ट्र को समर्पित करने के लिए पूरी तरह से तैयार हो जाएगी। विजय सिंह ने बताया कि इस परियोजना में 660 से 660 मेगावाट की कुल तीन इकाइयां हैं, जिनका निर्माण कार्य पूरा कर लिया गया है। इन इकाइयों के निर्माण पर 19,400 करोड़ रुपए से अधिक की लागत आई है। उन्होंने बताया कि इस परियोजना की दो इकाइयों से फिलहाल 1320 मेगावाट बिजली का उत्पादन हो रहा है, जिसमें बिहार को 1122 मेगावाट बिजली मिलती है। इस परियोजना में उत्पादित कुल बिजली का पचासी प्रतिशत हिस्सा बिहार को, 10 प्रतिशत बिजली उत्तर प्रदेश को, 4 प्रतिशत झारखंड और 1 प्रतिशत बिजली सिक्किम को मिलता है। मुख्य कार्यकारी अधिकारी ने बताया कि तीनों इकाइयों से बिजली उत्पादन शुरू हो जाने के बाद बिहार को पर्याप्त बिजली मिलने लगेगी और यह राज्य बिजली उपलब्धता के मामले में पूरी तरह आत्मनिर्भर हो जाएगा। उन्होंने बताया कि बिहार जहां से अभी बिजली खरीद रहा है, उसकी तुलना में एनपीजीसी द्वारा उत्पादित बिजली 10 पैसे प्रति यूनिट कम कीमत पर राज्य को मिल रही है। उन्होंने बताया कि यह देश का सुपर क्रिटिकल टेक्नोलॉजी से बना पहला पावर प्रोजेक्ट है और इस परियोजना में अन्य प्रोजेक्टों की तुलना में कोयले की खपत भी कम होती है। 2970 एकड़ भूभाग में फैले इस परियोजना के लिए प्रतिवर्ष 7 मिलियन टन कोयले की आवश्यकता होती है, जिसकी आपूर्ति सेंट्रल कोल फील्ड्स लिमिटेड से की जा रही है। इससे सीसीएल के साथ साथ रेलवे को भी कोयला ढुलाई के मद में प्रतिवर्ष करीब 350 करोड़ रुपए की आमदनी हो रही है। उन्होंने ये भी बताया है कि परियोजना प्रदूषण रहित है और इसके लिए कई अत्याधुनिक संयंत्र भी लगाए गए हैं। आप इस बारे में क्या सोचते हैं हमें कमेंट कर जरूर बताइएगा। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, फेसबुक पेज को लाइक करें। धन्यवाद।